नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime Tv और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। हमारे दैनिक पेशकश samay chakra में आप सभी का स्वागत है और हमारे सभी दर्शकों को धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं। और आज के तारे क्या कहते हैं और आज का दिन आपका कैसा रहने वाला है, इसी बारे में जानकारी के लिए आज हमारे साथ ज्योतिष पंडित रविशंकर जी जुड़ चुके हैं। रविशंकर जी, Prime Tv पर पहले मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करूंगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
देखिए पंडित जी, आज है धनतेरस का दिन और हर दिन का कुछ ना कुछ पंचांग होता है। आज का पंचांग क्या है पंडित जी?
जी, ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः। आज का पंचांग विक्रम संवत 2080, कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी, दिन आज शुक्रवार, दिनांक 10 November 2023। चंद्रमा कन्या राशि में स्थिर, हस्त नक्षत्र, सूर्योदय सुबह छह बजकर बाईस मिनट, सूर्यास्त शाम को पाँच बजकर सत्रह मिनट, राहु काल सुबह साढ़े दस बजे से लेके दोपहर बारह बजे तक।
ठीक है पंडित जी, आज है धनतेरस का दिन और आज हमारे सभी दर्शक जानना चाहते हैं कि आज का दिन उनका कैसा बीतने वाला है और आज उनके ग्रहों की चाल कैसी होगी।
जी,
तो रुक करते हैं सीधा राशिफल की ओर। सबसे पहले जानना चाहेंगे पंडित जी, मेष, वृष और मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा?
मेष राशि, मेष राशि वालों के लिए मन में उठा पटक रहेगा, कार्य क्षेत्र को लेके निराशा हो सकती है, इच्छाओं के विपरीत परिणाम आ सकते हैं, फिजूल खर्ची पर ध्यान रखें, नियंत्रण रखें, तो आपके लिए आज का दिन कुछ अच्छा हो सकता है। दूसरी राशि वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के लिए धन के प्रबल योग हैं, साथ ही आपकी इच्छाओं की पूर्ति होगी, घर परिणाम परिवार से अच्छा परिणाम आपको मिलेगा, साथ ही आप आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। तीसरी राशि मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन काफी अच्छा है, साथ ही आपको व्यापार से, करियर से लाभ हो सकता है, आपको अपने से मनमुटाव हो सकता है, उसका विशेष ध्यान रखें, अपने स्वास्थ्य को लेके भी थोड़ा ध्यान रखें, बाहर की चीजें ना खाएं पिएं, तो आपके लिए आज का दिन अच्छा रहेगा।
ठीक है पंडित जी, अब आगे की राशियों का रुख करते हैं। कर्क, सिंह और कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन क्या कुछ खास लेकर आया है?
देखिए, कर्क राशि, कर्क राशि वालों के लिए धन संबंधित कार्य आज सफल होंगे, धन लाभ के प्रबल योग हैं, कार्य क्षेत्र में आपको मान सम्मान मिलेगा, साथ ही आप निजी जीवन में अच्छा महसूस करेंगे, अपने निजी संबंधों को लेकर आपको आज काफी लाभ मिल सकता है।
पांचवी राशि आपकी सिंह राशि। सिंह राशि सिंह राशि वालों के लिए क्रोध पर आप नियंत्रण रखें। साथ ही आपको छोटे-छोटे कार्यों को लेकर बड़ी योजना आपके लिए हो सकती है। सिंह राशि के जातक के लिए आज का दिन काफी अच्छा रहने वाला है। केवल आपको अपने स्वभाव और गुस्से पर नियंत्रण रखना है तो आपके लिए दिन अच्छा होगा। छठी राशि इसी क्रम में कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए सोचे हुए सारे कार्य पूर्ण होंगे। साथ ही आपको अपनों से धन लाभ के योग हैं और आपको व्यापार में भी विशेष लाभ हो सकता है।
ठीक है पंडित जी, ये तो रही छह राशियों की बात। अब आगे का रुख करते हैं तुला, वृश्चिक और धनु राशि वालों के लिए आज का दिन क्या कुछ कहता है और आज का दिन उनका कैसा बीतने वाला है।
तुला राशि वालों के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। कभी ज्यादा तो कभी कम आपको आज लाभ मिल सकता है। साथ ही आप अपने परिवार का और अपना विशेष ध्यान रखें तो आपके लिए बेहतर होगा। आपके राशि स्वामी शुक्र अच्छी अवस्था में विराजमान हैं तो आपको हर सुख सुविधाओं का लाभ भी मिलेगा। उसी क्रम में आठवीं राशि वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि लंबे समय से अटका हुआ कोई भी कार्य आपका पूर्ण होगा। साथ ही उससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। साथ ही आपको कार्य क्षेत्र में भी आपको विरोधियों का विरोध करना पड़ सकता है, तो उसका आप ध्यान रखें और सावधानी से कार्य करें तो आपके लिए विशेष रहेगा। नौवीं राशि धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए कोई शुभ समाचार मिल सकता है। संतान पक्ष से भी आपको लाभ होगा। साथ ही अपने माता पिता का अगर अस्वस्थ चल रहे हैं तो उनका आप विशेष ध्यान रखें तो आज के लिए आपके लिए अच्छा रहेगा।
ठीक है पंडित जी, अब आखिरी की तीन राशियों की बात करते हैं। आ, अगर हम आखिरी की तीन राशियों का रुख करें तो आ, मकर, कुंभ और मीन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा?
देखिए, दसवीं राशि मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत हो सकती है तो आपको ध्यान रखना है। बुद्धि और बल से किए हुए कार्य आपके सारे संपन्न होंगे। साथ ही आप अपने थोड़ा दिमाग का प्रयोग करेंगे तो आपको लाभ ज्यादा हो सकता है, इसका विशेष ध्यान रखें। ग्यारहवीं राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए नौकरी पेशा वालों के लिए लाभ हो सकता है। व्यापारियों के लिए थोड़ा मुनाफा आज ज्यादा हो सकता है। साथ ही आपको अपने किए हुए सारे कार्य आपके पूर्ण होंगे और जो भी पिछले आप परिश्रम किए हैं उसका आज आपको लाभ मिलेगा। उससे आपका मन बहुत ही प्रसन्न रहेगा।
आखिरी और अंतिम राशि मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए चिंताओं में अगर आप घिरे हैं तो धीरे धीरे करके चिंता मुक्त होंगे। साथ ही अपनों से चले, चली आ रहे मनमुटाव आपका कम होगा। साथ ही आपके घर में अधिक खर्चा हो सकता है तो उस पर आप नियंत्रण रखें।
देखिए पंडित जी, आज है धनतेरस का दिन और धनतेरस का दिन एक विशेष महत्व रखता है क्योंकि इस दिन के बाद से ही जो दिवाली का त्योहार है ऐसा कहा जाता है आरंभ हो जाता है। और आज हमने राशि फलों के बारे में बात की, जहां तमाम आपने बताया कि किस राशि वालों के लिए आज का दिन कितना खास है और जिन राशि वालों के लिए कुछ परेशानियां हैं उसका समाधान क्या है। लेकिन आज का दिन सबसे अनुकूल किन राशि वालों के लिए है और सबसे ज्यादा विशेष आज किस राशि वालों को अपना ध्यान रखने की जरूरत है?
देखिए, मेष, वृश्चिक और आपके मकर कुंभ राशि वालों को थोड़ा संभल कर रहना चाहिए, क्योंकि जो आपकी राशि मंगल है और शनि, तो ऐसे लोगों को थोड़ा सावधान रहना चाहिए। साथ ही आज जो सबसे अच्छा है कर्क, तुला, वृषभ, ऐसे राशियों के लिए बहुत ही सुंदर आज का दिन बीतेगा और लाभ ही लाभ रहेगा आपके लिए।
ठीक है, देखिए पंडित जी, ये तो रही राशियों की बात, लेकिन अब सवालों के दौर भी लगातार देखने को मिल रहे हैं। मेल के जरिए तमाम सवाल हमारे पास आ रहे हैं। हमारे एक दर्शक ने हमसे ये सवाल किया है कि आज धनतेरस का दिन है और आज क्या कोई विशेष तरीके का कोई संयोग बन रहा है क्या?
जी देखिए, आज धनतेरस है, आज शिवा शिव महायोग का निर्माण हो रहा है। साथ ही आज धनतेरस है तो आप कुबेर जी की विशेष आराधना करें और आपके कुंडली को लेकर कई महायोगों का निर्माण हो रहा है, जो अगर आप विशेष देखेंगे धनतेरस विशेष, तो उसमें आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। आपको कब पूजा करना है, कब विशेष अगर व्यापारी हैं तो उनके लिए कब शुभ मुहूर्त है, तो ये आपको विशेष कार्यक्रम में हमारे मिलेगा और आपको हर एक जानकारी मिलेगी।
ठीक है, देखिए पंडित जी, ये तो रही तमाम सवालों की बात, लेकिन हर एक दिन का कुछ ना कुछ विशेष होता है। आज के दिन का विशेष क्या है?
देखिए, जिनका शुक्र आपका आपके कुंडली में अगर नीच का है या फिर अस्त का है तो आप शुक्र का उपाय कर सकते हैं। भगवान शिव को गंगा जल में चीनी मिलाकर आज आप अर्पित करेंगे तो आपका शुक्र ही मजबूत होगा। साथ ही आपको अगर उससे रुकावट आ रही है, मेहनत बहुत कर रहे हैं, आपको लाभ नहीं हो रहा है, तो उस चीज में आपको सफलता मिलेगी और आपका शुक्र भी मजबूत होगा। आप अपनी तर्जनी उंगली में एक चांदी का छल्ला पहन लीजिए तो इससे भी आपका शुक्र बहुत मजबूत होता है और आपके कार्य को आगे बहुत तेजी से बढ़ाएगा, जिससे कि अगर आपके ग्रह दशा आपके फेवर में काम करेंगे तो जीवन में आप मेहनत के साथ बहुत आगे बढ़ेंगे।
ठीक है पंडित जी, एक सवाल और हमारे पास आया है कि ये देखिए जो ग्रह है, क्या आज भी ग्रह किसी राशि वालों के लिए भारी हो सकते हैं ज्यादा?
देखिए, हर ग्रह अपने जहाँ बैठे हैं, देखिए त्योहार अलग है, ग्रह दशा अलग है, एक दूसरे के पूरक हैं, लेकिन ग्रह दशा इसमें जैसे आज आप धनतेरस का अगर पूजा कर रहे हैं तो सात्विक, जैसे होता है अमूमन त्योहारों में जितने भी अपने हिंदू या उससे जुड़े लोग, सनातन से जुड़े लोग हैं, वो क्या करते हैं, खुशी में तमाम गलत चीजें करने लगते हैं, सात्विक नहीं रहते हैं, तो उसका विशेष ध्यान रखना होगा।
हम्म।
अगर आप पूजा पाठ कर रहे हैं तो उसका ग्रहों पर प्रभाव पड़ता है। अगर राहु केतु, जैसे आप ड्रिंक कर रहे हैं या मांस मदिरा का सेवन कर रहे हैं, तो उससे आप राहु केतु अरिष्ट होंगे, शनि अरिष्ट होगा, गुरु आपका अरिष्ट होगा, तो इससे आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना होगा कि अगर आप पूजा पाठ विधिवत कर रहे हैं तो आपको त्योहार के दिन आपको सात्विक रहना चाहिए।
ठीक है, धन्यवाद पंडित रविशंकर जी हमारे इस खास कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। तो देखिए samay chakra में फिलहाल के लिए बस इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी और जानेंगे क्या कहते हैं आपके आज के तारे और अगर कोई समस्या है तो उसका समाधान क्या है। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime Tv. नमस्कार।